तो भाई लोग एक बार फिर सलमान भाई सबके लिए ईदी लाए हैं। उनकी फिल्म जिसका बहुत टाइम से सब लोगों को इंतजार था वो आ गई है, राधे। ये फिल्म भाई की वांटेड फिल्म जो कि 2011 में रिलीज हुई थी उसी का सीक्वल है। अब यार बाकी लोगों को ये फिल्म जैसी भी लगी हो, पर्सनली मुझे तो टट्टी लगी, बट हालांकि और भी चीज़ें हैं जिसमें भाई बहुत तेज़ ट्रोल होने वाले हैं। बाकी रणदीप हुड्डा और बाकी स्टार कास्ट ने तो यार कम से कम कमाल कर दिया। दिशा ने भी अच्छा काम किया है सेक्स अपील बढ़ाने के लिए। तो चलो यार शुरू करते हैं, और इसी के साथ साथ सभी को बिलेटेड ईद मुबारक। तो जैसा कि यार सब लोगों को पता है कि इस फिल्म में भाई पुलिस वाले बने हैं और भाई के कैरेक्टर का नाम राधे है और बाकी कैरेक्टर आपको कहानी के साथ साथ आगे मिल ही जाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले hey guys, welcome back to movie Narco. और दोस्तों ये है राधे का नटशेल। और यार सीरियसली मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं क्यों बना रहा हूँ, बस बना रहा हूँ, मत पूछो भाई क्यों बना रहा हूँ। तो इसमें थोड़े मीम वगैरह भी ऐड करने की कोशिश करूंगा, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो कर देना। तो यार फिल्म स्टार्ट होते ही हम लोग देखते हैं कि राणा नाम का एक गैंगस्टर अपने दो साथियों के साथ दिल्ली से मुंबई आता है अपने ड्रग्स का बिजनेस सेट करने के लिए। ऑफकोर्स वो मुंबई पहुंचते ही सबसे पहले अपने एक पुराने दल्ले या फिर सप्लायर को पकड़ता है। वो सप्लायर उसको उसकी पेमेंट टाइम पे नहीं दे रहा था और ये बंदा हर बार कर रहा था, तो इसकी इस बकचोदी से राणा की सटक जाती है और फिर राणा उसको उठा लेता है। तो वो उसको कोई मंसूर जो कि उसका सप्लायर का बॉस है उसके नाम से राणा को धमकी देता है। राणा जब इस सप्लायर से मंसूर को फोन करने को कहता है तो ये बंदा बताता है कि यार मंसूर तो अभी मलेशिया में है। तो ये सुनते ही राणा कहता है कि यार अब उसका तो इंतजार करना पड़ेगा, पर नहीं यार राणा को तो थोड़ा एंटरटेनमेंट चाहिए, तो वो इस सप्लायर को बिल्कुल गजनी स्टाइल में ठोक देता है। वहीं हम देखते हैं कि एक बच्चा जो कि नशेड़ी है वो पहले नशे करता है और फिर अपनी बिल्डिंग से जंप मार देता है। अब भाई एक बात बताओ, नशे करने के बाद सुसाइड कौन करता है? मैं तो अपने कमरे में लगी आरजीबी लाइट को देख के खुश होता हूँ यार। वहीं टीवी और न्यूज़ में ये ड्रग्स के चक्कर में होने वाली मौत में एक और नाम इस भाई का भी जुड़ जाता है और ये न्यूज़ हर जगह आने लगती है।
ड्रग दो, ड्रग दो, ड्रग दो, ड्रग दो, ड्रग दो, मुझे ड्रग दो, मुझे ड्रग्स दो।
और जब स्कूल के लौंडे लौंडियों से पूछा जाता है कि ये सब कैसे हो रहा है, तो भाई हंसने वाली तो एक बात ये है कि इनमें से एक लड़का बोलता है,
ये सब पुलिस की गलती है।
अबे साले।
नहीं सही है, ऐसे तो मेरा प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, इसमें पुलिस की गलती है। सोनम गुप्ता बेवफा है, इसमें पुलिस की गलती है। और तो और सलमान भाई की शादी नहीं हुई है अभी तक, इसमें भी पुलिस की गलती है। राणा इस ड्रग के केस में जो भी पुलिस वाला इन्वेस्टिगेट कर रहा है उसको एक एक करके मार देता है और स्कूल से लेके कॉलेज तक नशे ही नशे फैला देता है। तब पुलिस के कुछ बड़े ऑफिसर एक मीटिंग करते हैं जहां एक ऑफिसर कहता है कि इन सब को रोकने के लिए इन लोगों को कोई नॉर्मल पुलिस नहीं बल्कि एक स्पेशलिस्ट चाहिए। और वहाँ अपन सबको पता है कि ये स्पेशलिस्ट आखिर है कौन, अपने सलमान भाई। और फिर हम यहाँ सलमान भाई का एक छोटा सा इंट्रो देखते हैं, जो कि उनकी हर पुलिस वाली फिल्म में होता है। एक बिल्डर जो कि अपनी इलीगल कंस्ट्रक्शन कर रहा है और करते ही जा रहा है, तो भाई उसको मारने आते हैं। अब यार ये सीन देखने से लगता है कि वो बिल्डर एक पेंट हाउस में रहता है, और यार पेंट हाउस बिल्डिंग होती है बहुत ही ऊंची ऊंची। अब यार पता नहीं कि भाई वहां तक कैसे पहुंचे, लेकिन वो विंडो का कांच तोड़ के एक आदमी के सामने से निकल जाते हैं और वो आदमी उनको देख भी नहीं पाता। ये आदमी अपना फोन चला रहा होता है और भाई इतना तेज होते हैं कि उसको पता भी नहीं चलता और उसका गाल कट जाता है। और फिर वही सीन हम लोग स्लो मोशन में देखते हैं। स्लो मोशन में भाई कांच तोड़ के अंदर आते हैं और अपने मुंह में कांच का एक टुकड़ा रख लेते हैं। पर यार पता नहीं क्यों हमारे सलमान भाई को एक भी खरोच नहीं आती, कतई फ्लैश बना दिया। अब भाई सीधा जाके इस बिल्डर के पास खड़े हो जाते हैं, पर वो बिल्डर भाई से डरता नहीं है क्योंकि वहां उसके बहुत सारे आदमी रहते हैं। तब भाई उसको बाहर ले जाते हैं और जैसे ही ये बंदा बाहर जाता है तो देखता है कि उसके सारे के सारे आदमी मरे पड़े हैं। तो सीन ऐसा है कि इस बंदे ने एक लड़की का रेप करके उसका मर्डर कर दिया था और उसी लड़की का बदला लेने के लिए भाई ने इसी को भी टपका दिया। तो हम वापस आ जाते हैं उन पुलिस वालों की मीटिंग पे। तो जो पुलिस वाले ने राधे का सजेशन दिया था वो बोलता है कि राधे अभी तक 97 एनकाउंटर किया है और उसके अभी तक 23 बार ट्रांसफर भी हो चुके हैं बस 10 साल के कैरियर में। तो उनका बॉस राधे को ये केस देने के लिए मान जाता है और फिर ये लोग राधे का सस्पेंशन रिवोक करके उसे तुरंत काम पे वापस आने को बोलते हैं। भाई जैसे ही नेक्स्ट डे क्राइम ब्रांच जाते हैं तो उनको वहां देख के सब लोग इकट्ठा हो जाते हैं। तो आप लोग समझ ही सकते हो कि भाई की फैन फॉलोइंग फिल्म में भी कितनी है। तभी ब्रांच का हेड वहां आता है और इसका नाम है अविनाश। अविनाश का कैरेक्टर अपने जैकी दादा कर रहे हैं। अविनाश इस फिल्म में थोड़ा फनी कैरेक्टर है जो काम के वक्त किसी भी तरह का इनडिसिप्लिन बर्दाश्त नहीं करता और उसके सामने अगर किसी का भी फोन बच जाए तो इस बंदे को अगले दिन नया फोन लेना पड़ता है। तो भाई के आते ही सब अपना काम छोड़ के भाई के पास चले जाते हैं और उन सबको देख के दादा भी वहां आ जाते हैं और सलमान भाई से कहते हैं कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम्हें तो डायरेक्ट मेरे पास आना चाहिए था। अब दादा अपना इंट्रो देने ही वाले होते हैं कि तभी सलमान भाई टॉयलेट करने यहाँ से चले जाते हैं। पुलिस स्टेशन से निकलते वक्त सलमान भाई कहीं जा रहे होते हैं तभी उनकी गाड़ी खराब हो जाती है। चलो आगे रोड पे चलने वाले लोग बच गए। भाई अपनी गाड़ी से बाहर निकलते हैं और तभी उनके सामने बहुत सारे रिक्शा वाले जाने लगते हैं, लेकिन ये ऑटो वाले इनसे कहते हैं कि आज सारे ऑटो वालों की स्ट्राइक है। तभी वहां हमारी हीरोइन की एंट्री होती है जो कि दिशा पटानी है और इस फिल्म में उसका नाम दिया है। दिया एक मॉडल है। सलमान भाई की नजर उस पर पड़ आती है और उनके मन में लड्डू फूटने लगते हैं और फिर हमारे भाई उससे लिफ्ट मांगते हैं और अब भाई को कोई कैसे मना कर सकता है, तो दिया भाई को उसके साथ चलने को बोलती है। वाह यार, इतनी जल्दी कोई लिफ्ट देने के लिए रेडी कैसे हो गया यार, चलो ठीक है जो भी है। तभी दिया को उसके भाई का फोन आता है। एक्चुअली दिया एक ज्वेलर के एड में लगी हुई है, आई I mean mean, एक ज्वेलर के एड में फीचर होती है और इसके बैनर मुंबई में हर जगह लगे हुए हैं। तो उसका भाई उसके इसी बैनर को लेके उससे कंप्लेंट करता है और भाई साहब उसका भाई और कोई नहीं बल्कि अविनाश है।
यानी सलमान भाई का बॉस। तब दिया और अविनाश की बहस हो जाती है, जहां दिया ये कहती है कि उसको पुलिस वाले बिल्कुल भी पसंद नहीं है और वो पुलिस वालों से हेट करती है और इतना कह के वो अपना फोन काट देती है। अब ये सब बातें सलमान भाई सुन लेते हैं। फोन कट करने के बाद दिया सलमान भाई से पूछती है कि वो क्या काम करते हैं। तब सलमान भाई उससे झूठ बोल देते हैं कि वो फुटपाथ पे गाड़ी चलाते हैं। आई मीन आई मीन वो एक एस्पायरिंग मॉडल है। तो ये सुन के दिया भाई को कुछ टिप्स देती है और तो और उनसे ये भी कहती है कि वो उनकी हेल्प करेगी। इसके बाद सलमान भाई स्मार्ट तरीके से दिया से अपने मोबाइल पे कॉल करवाते हैं और उसका नंबर ले लेते हैं और फिर भाई गैलेक्सी अपार्टमेंट के सामने गाड़ी रोकने को बोलते हैं और उतर जाते हैं। ऐसा लगता है कि भाई को शूटिंग के बाद घर जल्दी जाना था और प्रभुदेवा को दिया और राधे का शॉट जल्दी लेना था, इसलिए भाई अपने घर आते आते शॉट निपटा दिए। अगले दिन जब भाई पुलिस स्टेशन आते हैं तब वो देखते हैं कि अजान नाम का एक लौंडा पुलिस स्टेशन से बाहर आ रहा है और उसके हाथ में एक पेपर है जिसको वो डस्टबिन में फेंक देता है। भाई उस पेपर को डस्टबिन से निकालते हैं और इस पेपर में एक कंप्लेंट लिखी होती है, वही ड्रग केस से रिलेटेड। भाई उसको पढ़ते हैं और अजान को रोकते हैं। तब अजान भाई को बताता है कि वो एक महीने से यहाँ लगातार आ रहा है पर कोई भी उसकी एक भी बात नहीं सुनता। अजान भाई को अपने दोस्त के बारे में बताता है जो कि कुछ टाइम पहले ही मर गया था। तो उसकी बातें सुन के भाई का पारा हाई हो जाता है और भाई थाने के अंदर जाके सबसे पूछते हैं कि ये लोग कर क्या रहे हैं और ये ड्रग की ट्रैफिकिंग आखिर कर कौन रहा है। तो ऑफिस वाले लोग भाई को बताते हैं कि मुंबई में सिर्फ दो ही गैंग लीडर्स हैं, लेकिन इन दोनों में से ड्रग्स का बिजनेस कौन कर रहा है इन लोगों को नहीं पता। तो भाई सबसे पहले दगड़ू नाम के एक डॉन को पकड़ने जाते हैं, लेकिन दगड़ू की आंख फट जाती है और वो बोलता है कि वो ड्रग्स का धंधा करता ही नहीं है। वहीं एक आदमी रहता है जो कि भाई की बातें सुन के वहां से भागने लगता है और भाई भी इसके पीछे भागते हैं और तभी भाई को अपनी साइकिल भी दिख जाती है, वो भी एक्चुअली बीइंग ह्यूमन वाली। तो अब भाई की फिल्म है तो प्रमोशन तो करना पड़ेगा ना, तो भाई इसी साइकिल का यूज करके इस बंदे को पकड़ लेते हैं। तभी वहां दिया आ जाती है और भाई ये बहाना बना देते हैं कि वो इस बंदे की हेल्प कर रहे हैं और भाई साहब लड़की भी इम्प्रेस। भाई अब इस बंदे को पकड़ के पुलिस स्टेशन लाते हैं और ये बंदा अपने भाई को बताता है कि दूसरे डॉन दिलावर का भाई मंसूर ही ड्रग्स की पेडलिंग करवा रहा है, लेकिन मंसूर अभी कहाँ है किसी को भी नहीं पता है।